जय माँ लक्ष्मी, जय कुबेर महाराज। दोस्तों, धनतेरस और दिवाली पर कर लेना ये छोटा सा उपाय, आपकी जन्मों जन्म की गरीबी जड़ से खत्म हो जाएगी। आपके घर में पैसा पानी की तरह बहेगा। अगर आपके घर में पैसा नहीं टिक रहा है, टिकने लगेगा। दोस्तों, अगर आप लंबे समय से आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं तो इस धनतेरस और दिवाली पर इन उपायों को जरूर आजमाएं। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आपको शत प्रतिशत लाभ होगा। दोस्तों, साथ ही आज मैं आपको इस वीडियो में यह भी बताऊंगा कि धनतेरस पर आपके लिए क्या खरीदना शुभ रहेगा और क्या नहीं। साथ ही आपको यह भी बताएंगे कि धनतेरस हम क्यों मनाते हैं और हमारे हिंदू धर्म में धनतेरस को इतना महत्व क्यों दिया जाता है। इसके बाद आपको बताएंगे कि आखिर वो कौन सी भाग्यशाली राशियां हैं जिनकी किस्मत इस दिवाली पर चमकने वाली है। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप भी माता रानी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो कृपया कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जय कुबेर महाराज अवश्य ही लिखें, जिससे माँ लक्ष्मी और कुबेर महाराज जी की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि आखिर धनतेरस को हमारे हिंदू धर्म में इतना महत्व क्यों दिया गया है। तो दोस्तों, इसके पीछे एक पौराणिक कथा का प्रचलन है, तो आइए सबसे पहले इसे जानते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि के दिन धनतेरस का पर्व पूरी श्रद्धा व विश्वास के साथ मनाया जाता है। धन्वंतरी के अलावा इस दिन देवी लक्ष्मी और धन के देवता कुबेर की भी पूजा करने की मान्यता है। इस दिन को मनाने के पीछे धन्वंतरी के जन्म लेने की कथा के अलावा इसके बारे में एक दूसरी कहानी भी प्रचलित है। कहा जाता है कि एक समय भगवान विष्णु मृत्युलोक में विचरण करने के लिए आ रहे थे, तभी लक्ष्मी जी ने भी उनसे साथ चलने का आग्रह किया। तब विष्णु जी ने कहा कि यदि मैं जो बात कहूं तुम अगर वैसा ही मानो तो फिर चलो। तब लक्ष्मी जी उनकी बात मान गईं और भगवान विष्णु के साथ भूमंडल पर आ गईं। कुछ देर बाद एक जगह पर पहुंचकर भगवान विष्णु ने लक्ष्मी जी से कहा कि जब तक मैं न आऊं तुम यहाँ ठहरो, मैं दक्षिण दिशा की ओर जा रहा हूँ, तुम उधर मत आना। विष्णु जी के जाने पर लक्ष्मी के मन में जिज्ञासा उत्पन्न हुई कि आखिर दक्षिण दिशा में ऐसा क्या रहस्य है जो मुझे मना किया गया है, और भगवान स्वयं चले गए। लक्ष्मी जी से रहा न गया और जैसे ही भगवान आगे बढ़े लक्ष्मी भी पीछे पीछे चल पड़ी। कुछ ही दूर जाने पर लक्ष्मी जी को सरसों का एक खेत दिखाई दिया जिसमें खूब फूल लगे थे। सरसों की शोभा देखकर वह मंत्रमुग्ध हो गईं और फूल तोड़कर अपना श्रृंगार करने के बाद आगे बढ़ी। आगे जाने पर एक गन्ने के खेत से लक्ष्मी जी गन्ना तोड़कर रस चूसने लगी। उसी क्षण विष्णु जी आए और यह देख लक्ष्मी जी पर नाराज होकर उन्हें शाप दे दिया कि मैंने तुम्हें इधर आने से मना किया था, पर तुम नहीं मानी और किसान की चोरी का अपराध कर बैठी।
अब तुम इस अपराध के जुर्म में इस किसान की बारह वर्ष तक सेवा करो। ऐसा कहकर भगवान उन्हें छोड़कर क्षीरसागर चले गए। तब लक्ष्मी जी उस गरीब किसान के घर रहने लगी। एक दिन लक्ष्मी जी ने उस किसान की पत्नी से कहा कि तुम स्नान करके पहले मेरी बनाई गई इस देवी लक्ष्मी का पूजन करो, फिर रसोई बनाना, तब तुम जो मांगोगी तुम्हें वो सब मिलेगा। किसान की पत्नी ने ऐसा ही किया। पूजा के प्रभाव और लक्ष्मी की कृपा से किसान का घर दूसरे ही दिन से अन्न, धन, रत्न, स्वर्ण आदि से भर गया। लक्ष्मी ने किसान को धनधान्य से पूर्ण कर दिया। किसान के बारह वर्ष बड़े आनंद से कट गए। फिर बारह वर्ष के बाद लक्ष्मी जी जाने के लिए तैयार हुई। विष्णु जी लक्ष्मी जी को लेने आए तो किसान ने उन्हें भेजने से इनकार कर दिया। तब भगवान ने किसान से कहा कि इन्हें कौन जाने देता है, यह तो चंचला हैं, कहीं नहीं ठहरती, इनको बड़े बड़े नहीं रोक सके हैं तो आप क्या रोक पाएंगे। इनको मेरा शाप था, इसलिए बारह वर्ष से तुम्हारी सेवा कर रही थी। तुम्हारी बारह वर्ष सेवा का समय पूरा हो चुका है, अब इनका जाने का समय आ गया है। लेकिन किसान हठपूर्वक बोला कि नहीं, अब मैं लक्ष्मी जी को नहीं जाने दूंगा। तब लक्ष्मी जी ने कहा कि हे किसान, तुम मुझे रोकना चाहते हो तो जो मैं कहूँ वैसा करो। कल तेरस है, तुम कल घर को लीप पोत कर स्वच्छ करना और रात्रि में घी का दीपक जलाकर रखना तथा सायंकाल मेरा पूजन करना और एक तांबे के कलश में रुपए भरकर मेरे लिए रखना, मैं उस कलश में निवास करूंगी, किंतु पूजा के समय मैं तुम्हें दिखाई नहीं दूंगी। इस एक दिन की पूजा से वर्ष भर मैं तुम्हारे घर से नहीं जाऊंगी। यह कहकर वह दीपों के प्रकाश के साथ दसों दिशाओं में फैल गईं। अगले दिन किसान ने लक्ष्मी जी के कथानुसार पूजन किया और उसका घर धनधान्य से पूर्ण हो गया। इसी वजह से हर वर्ष तेरस के दिन लक्ष्मी जी की पूजा होने लगी और आज भी ऐसी ऐसी मान्यता है कि जो माँ लक्ष्मी के कथा अनुसार विधिवत रूप से धनतेरस के दिन माँ लक्ष्मी जी का पूजन करता है, उसके घर में पूरे वर्ष धन की कभी कमी नहीं होती है। उसके भंडार सदैव भरे रहते हैं, क्योंकि माँ लक्ष्मी ऐसे घरों में स्वयं निवास करती हैं। चलिए अब जान लेते हैं दिवाली पूजन का शुभ मुहूर्त। दोस्तों, दिवाली हिंदू धर्म का प्रमुख पर्व है। यह पर्व हर साल कार्तिक मास की अमावस्या तिथि पर मनाया जाता है। इस दिन पूरा देश दिए और चमकी झालरों की रोशनी से जगमगा उठता है। दिवाली को सुख समृद्धि प्रदान करने वाला त्योहार माना जाता है। धार्मिक मान्यता है कि इस दिन माँ लक्ष्मी अपने भक्तों के घर पर पधारती हैं और उन्हें धनधान्य का आशीर्वाद देती हैं। यही वजह है कि इस दिन लोग माँ लक्ष्मी की पूजा करके जीवन में सुख समृद्धि आने की कामना करते हैं। लेकिन इस साल दिवाली की सही तारीख को लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई है। ऐसे में आइए जानते हैं इस साल दिवाली किस दिन मनाई जाएगी और लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है।
दोस्तों, दिवाली का पर्व कार्तिक मास की अमावस्या तिथि के दिन मनाया जाता है। इस साल कार्तिक मास की अमावस्या तिथि की शुरुआत 12 नवंबर को दोपहर दो बजकर चवालीस मिनट से शुरू हो रही है और इसका समापन 13 नवंबर सोमवार की दोपहर दो बजकर छप्पन मिनट पर हो रहा है। हिंदू धर्म में वैसे तो उदया तिथि के आधार पर पर्व और त्योहार मनाए जाते हैं, लेकिन दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजा प्रदोष काल के समय करना शुभ होता है। लेकिन इस बार प्रदोष काल की पूजा का समय 12 नवंबर को प्राप्त हो रहा है, इसलिए इस साल दिवाली 12 नवंबर 2023 को मनाई जाएगी। अब आपको बताते हैं कि पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है और आपको कितने बजे पूजा करनी चाहिए। दोस्तों, दिवाली यानी दीपावली के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त 12 नवंबर की शाम पाँच बजकर चालीस मिनट से लेकर सात बजकर छत्तीस मिनट तक है। वहीं लक्ष्मी पूजा के लिए महानिशीत काल मुहूर्त रात ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट से मध्यरात्रि बारह बजकर इकतीस मिनट तक है। ज्योतिष के जानकारों के अनुसार इस मुहूर्त में लक्ष्मी पूजा करने से जीवन में अपार सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक दिवाली से पहले शनि ग्रह अपनी चाल बदलने वाले हैं। इस साल 4 नवंबर 2023 दिन शनिवार के शनि मार्गी हो रहे हैं, यानी वह अपनी उल्टी चाल छोड़कर सीधी चाल चलने वाले हैं। वहीं शनि ग्रह के देवता शनिदेव हैं। ऐसे में कुछ राशियों के जातकों पर शनिदेव की विशेष कृपा बरसने वाली है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप अपनी राशि जरूर कमेंट बॉक्स में पिन कर दें, जिससे मैं आपको आपकी राशि के अनुसार धनतेरस और दिवाली पर किए जाने वाले कुछ विशेष उपाय बात सकें, जिसे आजमाकर आप भी अपने भाग्य को चमका सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अपनी राशि नहीं जानते हैं तो आप अपना असली नाम कमेंट बॉक्स में लिख दें, हम आपकी राशि और उपाय दोनों ही बता देंगे। तो आइए जानते हैं वो कौन सी राशियां हैं जिन पर शनिदेव अपना आशीर्वाद बरसाने वाले हैं। दोस्तों, भाग्यशाली राशियों में जो सबसे पहली राशि है वो है वृषभ राशि। जी हाँ दोस्तों, वृषभ राशि के जातकों को 4 नवंबर के बाद कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। इस राशि के जातकों की आर्थिक स्थिति मजबूत होगी और साथ ही घर में कोई मांगलिक कार्य हो सकते हैं। इस राशि के जातकों को धनतेरस और दिवाली पर कुछ उपाय जरूर करने चाहिए। इस दिन किए हुए उपाय आपको 10 गुना ज्यादा फल देते हैं, इसलिए इस दिन आप इस वीडियो में बताए गए उपाय जरूर करें, आपको अवश्य ही लाभ होगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो दूसरी भाग्यशाली राशि है वो है मिथुन राशि। जी हाँ दोस्तों, मिथुन राशि वालों को दिवाली से पहले कोई अच्छी खबर मिल सकती है।
साथ ही आय के स्रोत में बढ़ोतरी होगी और आर्थिक स्थिति में तेजी से सुधार होगा। लंबे समय से आर्थिक समस्या गुजर रहे मिथुन राशि के जातकों को आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलेगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो तीसरी भाग्यशाली राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के जातकों पर शनिदेव की विशेष कृपा बरसने वाली है। दिवाली से पहले इस राशि के जातक जो भी काम करेंगे उसमें यह सफलता हासिल करेंगे। इस राशि के जातकों को अचानक धन प्राप्ति के योग है। आपका लंबे समय से फंसा हुआ धन प्राप्त हो सकता है। आपके बिगड़े काम बनने लगेंगे। दोस्तों, इस लिस्ट में जो चौथी भाग्यशाली राशि है वो है कन्या राशि। जी हाँ दोस्तों, दिवाली से पहले कन्या राशि के जातकों के लिए नौकरी के आसार बन रहे हैं। ये लोग अच्छा खासा पैसा कमाने में कामयाब हो सकते हैं, साथ ही करियर में बुलंदियों को छुएंगे। आपके द्वारा किया गया हर काम सफल होगा। इस समय आपका भाग्य आपका पूर्ण साथ देगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो पांचवी भाग्यशाली राशि है वो है सिंह राशि। इस बार शनि के मार्गी होने से सिंह राशि के लोगों के लिए बहुत ही शुभ समय होगा। इससे इस राशि के जातकों को सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी और धन लाभ होगा। आपकी किस्मत आपका पूर्ण साथ देगी, लेकिन आपको धनतेरस और दिवाली पर मां लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए नीचे बताए गए कुछ विशेष उपाय जरूर करने चाहिए। इससे मां लक्ष्मी आपसे शीघ्र ही प्रसन्न हो जाएंगी। दोस्तों, हमारी इस लिस्ट में जो अंतिम भाग्यशाली राशि है वो है मेष राशि। दिवाली से पहले मेष राशि के जातकों की किस्मत चमक सकती है। इनके लिए बिजनेस में बड़े धन लाभ के संकेत मिल रहे हैं। घर में काफी समय से चल रही कलह समाप्त हो सकती है। आपको भरपूर आर्थिक लाभ होगा। मेष राशि वालों, ये समय आपके पूर्णतया पक्ष में है, इसलिए आप समय का खूब सदुपयोग कीजिए। चलिए दोस्तों, अब आपको धनतेरस और दीपावली के लिए कुछ विशेष उपाय बता देते हैं, जिन्हें करना आपके लिए बेहद जरूरी है तथा इसे करके आप मां लक्ष्मी जी की विशेष कृपा प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप काफी समय से कर्ज से परेशान हैं तो आप कर्ज से मुक्ति के लिए एक सिक्के से अचूक उपाय करें। आपको कर्ज से मुक्ति 100% मिलेगी। धनतेरस के दिन एक, दो, पाँच या दस रुपए का सिक्का लें। उस सिक्के पर कुमकुम छिड़कें और फिर उस सिक्के को तुलसी के पौधे में गाड़ दें। तुलसी को मां लक्ष्मी का रूप माना गया है।
ऐसे में इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होंगी और अपनी कृपा पूरे परिवार पर बरसाएंगी। दूसरा उपाय कर्ज मुक्ति के लिए आप यह भी कर सकते हैं। आप एक, दो, पाँच या दस रुपए का सिक्का ले और उस सिक्के को दूध से स्नान कराएं। फिर सिक्के को स्वच्छ वस्त्र पर रखें और अक्षत, पुष्प एवं मौली चढ़ाएं। इसके बाद सिक्के को तिजोरी में रख दें। देखिए दोस्तों, मैं जानता हूं कि आपको यकीन नहीं हो रहा होगा कि ऐसा करने से कर्ज से मुक्ति मिल सकती है, लेकिन दोस्तों ये बेहद कारगर उपाय है। कई लोगों ने इस उपाय को आजमाया है और उन्हें सकारात्मक परिणाम मिले हैं। इस धनतेरस पर आप भी यह उपाय पूरे विश्वास के साथ माँ लक्ष्मी का स्मरण करते हुए करें, आपको अवश्य लाभ होगा। मैं माँ लक्ष्मी जी की कसम खाकर कहता हूँ, माँ लक्ष्मी आपको निराश नहीं करेगी। दोस्तों, इसके साथ ही आप एक और उपाय कर सकते हैं। आप एक या दो रुपए के सिक्के ले जिस पर माँ लक्ष्मी जी की फोटो अंकित हो। इसके बाद सिक्के को दूध में डुबोकर निकाल ले और इसे पूजा के दौरान माँ लक्ष्मी और कुबेर भगवान के सामने रखकर कुमकुम लगाएं। इसके बाद एक लाल कपड़े में रखकर इसे कलावे से बांधें और घर की पूर्व दिशा की ओर टांग दें। फिर दिवाली की रात उस पोटली को वहां से उतारें और तिजोरी में रखें। दोस्तों, आप यकीन नहीं करेंगे, ये उपाय इतने चमत्कारी है कि आपकी किस्मत रातों रात बदल देंगे। आपके घर में चारों दिशाओं से पैसा आने लगेगा। इतना पैसा आएगा कि आप संभाल नहीं पाएंगे। दोस्तों, धनतेरस के दिन सिक्के का दान जरूर करें। किसी जरूरतमंद को भी आप सिक्के दे सकते हैं या मंदिर में भी सिक्के का दान कर सकते हैं। ऐसा करने से कर्ज का बोझ दूर होने लगेगा और धन में बढ़ोतरी होगी, धन लाभ के योग बनेंगे और मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। दोस्तों, आप भी धनतेरस के दिन इस वीडियो में बताए गए सिक्के से जुड़े इन उपायों को आजमाकर कर्ज से मुक्ति पा सकते हैं और साथ ही भगवान धन्वंतरी एवं मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम आपको उन दस चीजों के बारे में बताते हैं जिन्हें आप धनतेरस से पहले ही अपने घर से बाहर कर दे, अन्यथा मां लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश नहीं करेंगी और ना ही आपको मां लक्ष्मी जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। दोस्तों, सबसे पहली चीज है लोहे से बनी कोई पुरानी चीज जो चलने की अवस्था में नहीं है, जैसे बाइक, साइकिल, कार, कूलर आदि। लोहे से बनी कोई भी वस्तु हो जो बंद पड़ी हो, आप उसे धनतेरस से पहले ही घर से बाहर कर दें। आप चाहे तो इन्हें कबाड़ में भी बेच सकते हैं।
दूसरा है प्लास्टिक से बनी पुरानी वस्तुएं जो लंबे समय से बंद पड़ी हो, ये भी आपके घर का वास्तु बिगाड़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, इसलिए इन्हें भी आप कबाड़ में बेच दें। तीसरी वस्तु है बंद पड़ी घड़ी। दोस्तों, बंद घड़ी वास्तुशास्त्र के अनुसार बहुत ही हानिकारक मानी जाती है, इसलिए आप धनतेरस से पहले अपने घर की घड़ी जरूर बदल दें, क्योंकि आपके घर की घड़ी का सीधा कनेक्शन आपकी आर्थिक स्थिति से होता है, इसलिए घर में बंद घड़ी को गलती से भी ना रखें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इसे बिल्कुल भी शुभ नहीं माना गया है। चौथी वस्तु है भगवान की टूटी मूर्तियां। दोस्तों, भगवान की खंडित मूर्तियां हमें कभी भी घर में नहीं रखनी चाहिए। अगर आपके घर में कोई ऐसी मूर्ति है तो उसे आप धनतेरस से पहले ही किसी नदी में विसर्जित कर दें और धनतेरस के दिन भगवान जी की नई मूर्तियां ले आए। पांचवी वस्तु है पुराना कैलेंडर। जी हाँ दोस्तों, आपको पुराना कैलेंडर जरूर बदल देना चाहिए। आप धनतेरस दिन नया कैलेंडर खरीद कर लाएं, ये आपके लिए बेहद शुभ होगा। दोस्तों, अगर हमारे वीडियो से जुड़े आपके मन में कोई सवाल हो तो आप बिना संकोच के हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके सवालों का जवाब अवश्य देंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर जरूर करें। ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।